दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे साउथ फिल्म इंडस्ट्री के एक ऐसे स्टंटमैन के बारे में जिसके द्वारा फिल्म में किए गए एक स्टंट ने उसकी पूरी तरह से शक्ल और ज़िंदगी बदल कर रख दी। हम बात करेंगे तमिल सिनेमा के जाने माने स्टंटमैन A Rajendran यानी Motta Rajendran के बारे में, जो कि देखने में ऐसे बिल्कुल भी नहीं थे। उनकी अगर मैं आपको स्टार्टिंग की फ़ोटोज़ दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह से दिखाई देते थे, जिसमें उनके सर पर, आईब्रोज पर और मूंछों पर पूरी जगह पर बाल थे। लेकिन एक फिल्म के स्टंट के दौरान ऐसा क्या हुआ कि आगे चलकर उनके पूरे शरीर के बाल झड़ गए और आज उनके सर पर, आईब्रोज पर, मूंछों पर और पूरे शरीर में कहीं पर भी बाल नहीं हैं। एक्चुअली फिल्मों में अपनी जान को जोखिम में डालने वाले स्टंटमैन के साथ अक्सर ऐसे हादसे होते रहते हैं, जिनके बारे में लोगों के द्वारा और मीडिया में ज़्यादा चर्चा नहीं की जाती है। तो इस वीडियो में हम Motta Rajendran के साथ हुए इसी इंसिडेंट के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पूरा देखते रहिए। फिल्मों में अक्सर हीरो हमें खतरनाक स्टंट करते हुए दिखाई देते हैं। कई बार बहुत ऊंचे पहाड़ से छलांग लगाते हैं, कई बार भरे ट्रैफिक में बड़ी तेज रफ्तार से बाइक चलाते हैं और कई बार बड़ी ऊंची बिल्डिंग से नीचे छलांग लगाते हैं। और फिल्मों में हम ये खतरनाक स्टंट सीन देखकर हीरो की तारीफ करते हुए सीटियां और तालियां बजाते हैं। लेकिन एक्चुअली में फिल्मों में दिखने वाले ये खतरनाक स्टंट फिल्मों के हीरो तो बिल्कुल भी नहीं करते हैं। एक्चुअली अपनी जान को जोखिम में डालकर ये खतरनाक स्टंट स्टंटमैन फिल्मों में परफॉर्म करते हैं। लेकिन रियलिटी में स्टंटमैन्स के द्वारा किए गए फिल्मों में इन खतरनाक स्टंट का पूरा श्रेय फिल्म के हीरो को दिया जाता है, जिसकी शक्ल केवल स्टंट के स्टार्टिंग में हमें दिखाई जाती है और स्टंट पूरा हो जाने के बाद हीरो की शक्ल दोबारा से हमें दिखाई जाती है और ऑडियंस समझती है कि ये स्टंट हीरो ने परफॉर्म किया है। लेकिन एक्चुअली में फिल्मों में दिखने वाले इन खतरनाक स्टंट के पीछे बहुत सारे स्टंटमैन्स की दर्दनाक कहानियाँ हैं, जिनमें से कई बार तो इन खतरनाक स्टंट सीन को परफॉर्म करते टाइम पर उनकी जान एकदम जाते जाते बची है। लेकिन अपनी जान को जोखिम में डालने के बावजूद भी इन स्टंटमैन को कोई भी क्रेडिट नहीं दिया जाता है। यहाँ तक कि फिल्मों में काम करने वाले एक्टर और एक्ट्रेस के बॉडी डबल और स्टंटमैन को इतना छुपा कर रखा जाता है कि कहीं ऑडियंस इनको देख ना ले, और अगर ऑडियंस इनको देख लेगी तो फिल्म में हीरो और हीरोइन को फिर उतना क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। ऐसे ही फिल्मों में अपनी जान पर खेलकर बहुत सारे स्टंट करने वाले स्टंटमैन थे Motta Rajendran यानी A Rajendran, जिनका बहुत ही अजीबोगरीब लुक होने की वजह से फिल्म के अगर छोटे से सीन में भी वो नजर आए होंगे तो आपने उनको जरूर नोटिस किया होगा। एक्चुअली Motta Rajendran फिल्मों में एक्टिंग करने के पहले एक स्टंटमैन या हीरो के बॉडी डबल का काम किया करते थे और अभी तक वो लगभग 500 से भी ज़्यादा फिल्मों में ऐसे खतरनाक एक्शन सीन परफॉर्म कर चुके हैं। उन्होंने अपने पूरे कैरियर में ज़्यादातर तमिल, कुछ तेलुगु, कुछ मलयालम और कुछ कन्नड़ा फिल्मों में स्टंटमैन का काम किया है। उन्होंने थालापाथी विजय, थाला अजीत, रजनीकांत और कमल हसन जैसे एक्टर्स की कई फिल्मों में बतौर स्टंटमैन काम किया है और इन सारे हीरोज़ की फिल्मों में एक से बढ़कर एक खतरनाक स्टंट सीन परफॉर्म किए हैं। और इस टाइम तक Motta Rajendran का शरीर एकदम ठीक था।
लेकिन एक बार वो एक मलयालम फिल्म में स्टंटमैन का काम करने के लिए केरला गए हुए थे। वहाँ पर फिल्म का पूरा सेट लगाया गया था, जहाँ पर एक तालाब था, तालाब के ऊपर एक ब्रिज था और उस ब्रिज से हीरो को बाइक लेकर नीचे तालाब में छलांग लगानी थी। और फिल्म के इस खतरनाक स्टंट सीन को परफॉर्म करने के लिए Motta Rajendran को वहाँ पर बुलाया गया था। Motta Rajendran को ऐसे स्टंट सीन करने का काफ़ी एक्सपीरियंस था और उन्होंने एक सिंगल टेक में ही इस पूरे सीन को बहुत अच्छे से शूट कर दिया था। लेकिन जैसे ही बाइक के साथ उन्होंने ब्रिज के ऊपर से नीचे तालाब में छलांग लगाई और उस पल ही उनकी ज़िंदगी बदल गई। एक्चुअली उस तालाब के किनारे एक केमिकल फैक्ट्री थी और केमिकल फैक्ट्री से निकलने वाले पूरे कचड़े को, उसके वेस्टेज को कई सालों से उस फैक्ट्री वाले नीचे तालाब में बहाते जा रहे थे, जिसकी वजह से तालाब का पूरा पानी केमिकली बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। हालांकि उस टाइम पर Motta Rajendran और फिल्म के मेकर्स को इस बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी और वो फिल्म का ये स्टंट सीन परफॉर्म करने के बाद जैसे ही तालाब से बाहर निकले तो तुरंत ही उन्हें फिल्म के लिए एक और दूसरा स्टंट सीन भी परफॉर्म करना था, जिसकी वजह से उन्हें साफ पानी से नहाने का समय नहीं मिल पाया। इस वजह से पूरे दिन उनके शरीर पर तालाब का वो गंदा पानी रहने की वजह से उनकी पूरी बॉडी पर केमिकल रिएक्शन होने लगा। हालांकि इस बात का उन्हें उस टाइम पर तुरंत पता नहीं चला था, लेकिन आगे चलकर इसके लगभग एक महीने बाद ही उनके पूरे शरीर के बाल एक एक करके झड़ने लगे। इस दौरान पहले उनके जब सिर के बाल झड़े तो ये चीज़ उन्हें नॉर्मल लगी, लेकिन जब इसके साथ उनके पूरे आईब्रोज के, मूछों के और पूरे शरीर के बाल झड़ने लगे, तब जाकर उन्होंने तुरंत डॉक्टर को दिखाया और डॉक्टर ने चेकअप करने के बाद बताया कि उनकी पूरी बॉडी में कोई केमिकल रिएक्शन हुआ है, जिसकी वजह से उनके पूरे शरीर के बाल झड़ गए हैं। डॉक्टर ने उन्हें बताया कि इस कंडीशन को एलोपेसिया यूनिवर्सलिस कहते हैं, जिसमें इंसान के पूरे शरीर का एक एक बाल गायब हो जाता है और पूरे शरीर पर एक भी बाल नहीं रहते हैं। और उस टाइम पर डॉक्टर ने उन्हें बताया कि इस बीमारी का कोई भी स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट नहीं है। एक्चुअली ये काफ़ी पुरानी बात थी, लेकिन अगर हम आज के समय में देखें तो इस बीमारी का इलाज भी संभव है। और Motta Rajendran के अलावा भी आपने शायद और भी बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा होगा जिनके शरीर में एक भी बाल नहीं है। एक फ्रेंच एक्टर टोमस लिमार्कस भी इसी बीमारी से जूझ रहे हैं और उनके शरीर पर भी कोई बाल नहीं है। हालांकि Motta Rajendran ने उस टाइम पर इसके लिए बहुत सारे आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी लिए, लेकिन उसका कोई भी असर उनकी बॉडी पर नहीं हुआ। इस वजह से बाद में उन्हें आगे चलकर अपने इसी लुक के साथ रहना पड़ा और अपने इसी लुक के साथ भी उन्होंने आगे चलकर और भी बहुत सारी फिल्मों के लिए स्टंट सीन परफॉर्म किए। ऐसे ही फिल्मों में स्टंट परफॉर्म करते टाइम पर एक बार उन्हें एक फिल्म के सेट पर डायरेक्टर बाला ने देखा और वो Motta Rajendran के इस अजीबोगरीब लुक को देखकर काफ़ी इंप्रेस हुए। डायरेक्टर बाला वही हैं जिन्होंने सन 1999 में चियान विक्रम के कैरियर की ब्रेक थ्रू फिल्म सेतु को डायरेक्ट किया था, जिसका रीमेक ही आगे चलकर सलमान खान ने तेरे नाम के नाम से बनाया था। उस टाइम पर डायरेक्टर बाला सन 2003 में चियान विक्रम के साथ ही आने वाली अपनी अगली फिल्म पीथमगन के बारे में प्लान कर रहे थे, जिसमें विक्रम हमें एक बहुत ही अलग अवतार में नजर आए थे।
इस फिल्म में विक्रम का किरदार बहुत ही अजीबोगरीब था, उनके कुछ डायलॉग्स भी नहीं थे, पूरी एक्टिंग उन्हें केवल बॉडी लैंग्वेज से करनी थी। हालांकि चियान विक्रम की इस परफॉर्मेंस के लिए उन्हें बाद में बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड भी दिया गया था। और अपनी फिल्म पीथमगन में ही डायरेक्टर बाला ने Motta Rajendran को भी एक छोटा सा रोल ऑफर किया और ये ऐसी पहली फिल्म थी जिसमें हमें Motta Rajendran थोड़ी बड़े रोल में नजर आए थे। इसके पहले की फिल्मों में तो वो केवल स्टंटमैन का काम करते थे और कुछ फिल्मों में बस कुछ सेकंड के लिए नजर आते थे, जिसके लिए Motta Rajendran को फिल्म में कोई भी क्रेडिट नहीं दिया जाता था। और फिल्म पीथमगन के बाद डायरेक्टर बाला ने सन 2009 में आई अपनी एक और अगली फिल्म नान कदावुल में राजेंद्रन को पहली बार मेन विलन के लिए साइन किया, जिसमें वो हमें काफ़ी डेंजरस रोल में नजर आए थे। एक्चुअली उस टाइम पर इस फिल्म के बाद फिल्म में निभाए गए इतने खतरनाक रोल के बाद रियलिटी में उस टाइम पर बहुत सारी लड़कियां, औरतें और बच्चे उनसे डरने लगे थे। इस फिल्म में राजेंद्रन के काम की बहुत ज़्यादा तारीफ हुई और आगे चलकर तो उन्हें बहुत सारी फिल्में ऑफर होने लगीं। और स्टार्टिंग में तो वो हमें कुछ फिल्मों में ऐसे ही विलन के रोल में नजर आए, लेकिन आगे चलकर धीरे-धीरे राजेंद्रन हमें कुछ कॉमेडी रोल्स में भी नजर आने लगे। और आगे चलकर तो ऐसा हुआ कि वो एक साल में ही लगभग 17 से 18 फिल्मों में छोटे और बड़े रोल्स में नजर आने लगे। थाला अजीत की फिल्म वेदलाम में भी उनको आपने ज़रूर नोटिस किया होगा। और अब ए राजेंद्रन की लाइफ पूरी तरह से अच्छी चल रही है और उनकी एज लगभग तिरसठ से चौंसठ साल होते हुए भी वो आज भी बहुत फिट हैं और इस एज में भी उनकी बॉडी की फिटनेस और सिक्स पैक एब्स साफ-साफ देखे जा सकते हैं। Motta Rajendran ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि वो अब भगवान के बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं, क्योंकि उन्हें अब अपना घर चलाने के लिए अपनी जान को जोखिम में डालकर ऐसे खतरनाक स्टंट सीन परफॉर्म नहीं करने पड़ते हैं और फिल्मों में काम करके उनके परिवार का गुजारा अब बहुत अच्छे से हो जाता है। उन्होंने बताया कि उनके पिता और भाई भी फिल्मों में पहले स्टंटमैन का काम किया करते थे और उन्हीं दोनों को देखकर ए राजेंद्रन भी फिल्मों में स्टंटमैन के तौर पर काम करने लगे थे। और अपने जिस लुक की वजह से उन्हें एक टाइम पर लग रहा था कि उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, लेकिन उनके इसी लुक ने आज उनको इस मुकाम तक पहुंचाया है। उन्होंने कहा कि शायद अगर ये इंसिडेंट उनके साथ ना हुआ होता तो शायद उन्हें फिल्मों में इस तरह से चांस नहीं मिलता और वो फिल्मों में एक स्टंटमैन की तरह ही काम करते रहते। तो दोस्तों, ये तो बात हुई साउथ के स्टंटमैन ए राजेंद्रन के बारे में। आपने उन्हें कौन-कौन सी फिल्म में नोटिस किया है और उनके बारे में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और ऐसे ही फिल्मों में पर्दे के पीछे काम करने वाले स्टंटमैन या कुछ और ऐसे आर्टिस्टों के बारे में आप जानना चाहते हैं जिनको फिल्म में क्रेडिट नहीं दिया जाता है, तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। तो हम कुछ और भी ऐसे लोगों के बारे में यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो, तो इसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में साउथ फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी कुछ और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही रोचक बातों के साथ।